बारत माता की मन पर बिराजमान संसद में मेरे साथी और उत्तरप्रदेश भारतिय जनता पार्टी के अध्यक्ष युवा नेता त्रिमान केशो प्रसाज जी मौरिय हम सब के मारदर्शक भारतिय जनता पार्टी के वरिष्ट नेता आदर्णिय डॉक्तर मुरलिमन और जोशी जी केंद्र में मंत्री परिषत के मेरे साथी साध्वी निरंजन जोती जी संसद में मेरे साथी स्री ओम जी शी देवेंडरसी जी केंद्र में मंत्री परिषत के मेरे साथी स्रीमान राजी प्रताप रूडी जी विदाय केमं महा सचीव सी सलील विष्णोई जी प्रदेव सचीव सिमान स्वतंत्र देव पतेल जी स्विमान विजय बादुर पाठरक जी मानुवेंद्र सी जी कौसलेंद्र सी पतेल बाबुराम निशात सिमधी कृष्णा पासवान जी प्रकाश शर्मा जी सुरेंद्र मैथानी जी अरुन पाठरक जी राहुल अग्निहोतरी जी सत्यदेव पचोरी जी स्रीमती अनिता गुपता जी सीरगुनंदर भदोरिया जी रामशरन कटियार जी सतीस महाना जी सिमान हर्दवार दुबे जी और विशाल संग्या में पदारे हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों पिछले कुछ दिनों में मुझे उत्तर प्रदेश में जहां जहां जाने का सवभागी मिला है मैं देख रहा हूँ उत्तर प्रदेश में परिवर्तन की लहर नहीं परिवर्तन की आंधी चल पड़ी है आंधी चल पड़ी है ऐसा लग रहा है कि आने वाले चुनाव में उत्तर प्रदेश का हर नागरी परिवर्तन का संकल्प पुर्ण करने के लिए जी जान से जुड़ गया है भाईयो भेनो आपके बीच आने से पहले मुझे भारत सरकार के कारकम में सरीख होना था यही परपास में ही उस कारकम का समारो था अनेक प्रकार की नई योजना है खास करके उत्तर प्रदेश के नवजवानों के लिए देश के नवजवान जिसके पास उर्जा है ऐसे उर्जावान नवजवानों के हाथ में अगर हुनर आ जाए तो मेरा देश का उर्जवान नवजवान पूरे भारत को नई उर्जा दे सकता है नई गती दे सकता है विकास की नई उडान दे सकता है और इसलिए आज यहाँ पर स्कील डेवलप्मेंट के अनेक योजनाओं का आरंब किया है पूरे देश में भी अनेक कायरकमों को आज लॉंच किया गया है देश और दुनिया में आने वाले दिनों में जिनके पास युवा धन है युवा शक्ती है वे विश्व में अपनी तांकत दिखा सकता है अपना अस्तीत्व दुनिया के लिए उपकारक सिद्ध कर सकता है भारत आज सवभाग्य साली है कि भारत के पास 35 से कम आयू की संख्या 65 प्रतीशत से जादा है जो देश नवजवान हो जिस देश के पास उरजावान युवा हो वह देश दुनिया के सामने अपनी तांकत का परीचे करवा सकता है लेकिन वो तब संभव होता है जब उसके हाथ में हुनर हो काम का आउसर हो देश में गती हो विकास की उड़ान हो तो भायो भनो भारत में गरीबी को खत्म करने में देर नहीं लग सकती भायो भनो ये ताकत मेरे देश के युवा में है आज हमने गैस पाइप्लाइन का भी लोकारपन किया बिजिली के लिए एक सब्स्टेशन का भी लोकारपन किया एक प्रोजेक्ट एक प्रकार से उर्जो के प्रोजेक्ट है एनर्जी के प्रोजेक्ट है ये प्रोजेक्ट भी आर्थिक बदलाव लाने में उर्जा का काम करते हैं भायो भनो आपने देखा होगा ये उत्तर प्रदेश का अतिकार है ये उत्तर प्रदेश का गवरव है कि उत्तर प्रदेश ने देश को स्थीर सरकार देने में बहुत बड़ा योगदान दिया है स्थीर सरकार नहीं थी समझयोते से गाड़ी चल रही थी मिर्नई नहीं होते थे पुरी देर एक को समालो तो दूसरा नाराज दूसरे को समालो तो तीसरा नाराज वो अपनों को समानने में लगे देश को समानने के लिए उनके पास समय नहीं था देश को समानने के लिए उनकी प्राइवरिटी नहीं भाईयो भाईयो बहनो आज दिल्ली में आपने ऐसी सरकार बनाई है जो सरकार गरीबों को समर्पी था पहले दिन से हमने जो जो योजना लाए हैं वो सारी योजनाएं इस देश के गाउं, गरीब, किसान, बलीत, पीडीत, शोसीत, वंचीत, माताए, बहने, युवा, उनी के जीवन में बडलाव लाने के लिए हमारी सभी योजनाएं केंद्री था है, मैं हरान हूँ, एक तरफ हम देश को ब्रस्टा चार से मुक्त कराने की लडाई लड रहे हैं, हमारा एजन्डा है प्रस्टा चार बंद हो, हमारा एजन्डा है काला अधान बंद हो, लेकिन उनका एजन्डा है साउसद बंद हो, साउसद बंद हो, साउसद बंद हो, पूरा महिना साउसद चलने नहीं दी, ये संसज क्यों चलने नहीं दी भाई पार्लामेंट में चर्चा क्यों नहीं की राश्पती के कहने के बाद भी होहला करते रहे नारे बुलाते रहे इसलिए करते थे कि जिन मुद्दों पर सरकार चर्चा चाती थी इससे वो भाग रहे थे डर रहे थे अब तक जिनों ने सरकारे चलाई है उनके लिए हिसाब देना जरा महंगा पड़ रहा था और इसलिए संसज मैं होहला करो नारे बाजी करो स्पीकर महोदा उपर कागज के टुकड़े फैको यही काम करते रहे अरे मुंसी पालिटी में चुने हुए लोग भी ऐसा व्यहवार करने से पहले पचास बार सोचते हैं देश की सुनसद को उसकी गरीबा को अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए चोट पहुंचाने का प्रयास मेरे देश वाचियों ये बाते सामान्य नहीं है गंबीर है देश वाचियों को समझ रहा होगा सुनसद पहले भी रुकती थी सुनसद में पहले भी रुकावटे आती थी लेकिन तब रुकावटे आती थी क्योंकि विरोधी दल मिलकर के बेइमानों के ख़लाब लड़ाई लड़ना चाहते थे गोटानों को उजागर करना चाहते थे गोटाने बाजों को सजा मिले इसकी मांग कर रहे थे और इसलिए कभी कभी सुनसद में वहधान आते थे पहली बार पहली बार देश में ऐसा हुआ कि बेइमानों की मदद करने के लिए कुछ लोग सुनसद में नारे बोल रहे थे सरकार सरकार बेइमानों को ठिकाने लगाने में लगी थी विरोधी दल बेइमानों को बचाने के लिए एक जूट हो रहे देश आज दो हिस्सों में बटा हुआ है एक तरफ मुठी भर वो नेता है जो काले धन को प्रस्टाचार को बेइमानी को बचाने पे लगे हुए है और दूसरी तरफ पूरा हिंदुस्तान है जो इमानदारी की रास्ते पर चलने के लिए कुछ भी सहरे को तयार है भाईयो भेना ये प्रस्टाचार ये काला धन काला मन काला करोबार यही है जिसने मद्यंबर का सोशन किया है और गरीबों के हक को छीना है भाईयो भेनो आज दिलनी में ऐसी सरकार बैठी है जो गरीबों को हक दिलाना चाहती है जो मद्यंबर को सोशन से मुक्त कराना चाहती है जो देश पर इमानदारी के रास्ते पर आगे बढ़ना चाहती है और देश वासी जिस इमानदारी के लिए पहचाने जाते है उसको ले करके एक नई ताकत खड़ी करना चाहती है लेकिन भाई योबहनो जिनको आदत बेईमानी की पड़ी है जिनको आदत गलत काम करने की पड़ी है उनसे अब देश जादा अपेक्षान नहीं कर सकता और इसलिए मेरे प्यारे देश भातियों मेरे प्यारे भाईयों बहनों यह परिवर्तन की आग यह परिवर्तन की ललक पूरे उत्तर प्रदेश में परिवर्तन की आंदी क्यों आई है यहां के लोग गुन्डा गर्दी से तंग आ चुके है तंग आ चुके है हर कोई गुन्डा गर्दी कर रहा है सरकार में बैठे लोग गुन्डा गर्दी करने वालों को सह दे रहे हैं वायो तो सामान ने मानवी जाएगा कहा उसका मकान चिल ले उसकी जमीन चिल ले वो जाएगा कहा भायो भना जब तक लख्ठन में सरकार नहीं बदलोगे यह गुन्डा गुर्दी करने वाले ठिकाने नहीं लगने वाले सामान ने मानवी को परिशान करने वाले लोग चुप बचने वाले नहीं हैं और इस चुड़ाओं में भी यह गुन्डा गुर्दी पालने वाले और गुन्डा गुर्दी करने वाले बेखोप हो करके चुड़ाओं में अना अपसरा आप सब कुछ करने पर तुले होंगे लेकिन इमानदारी के रास्ते पर चलने वाला हिंदुस्तान का नेक दिल इनसान उत्तर प्रदेश के भविशे के लिए संकल्प बदो करके परिवर्तन लाकर के रहने वाला है यह मैं साब देख रहा भाई यो बेनो मैं आज हमारे देश के चुनाव आयोक का भी अभिनन्दन करता हूँ उन्होंने देश के राजरितिक दलों को भी काले धन से मुक्ति के लिए आवाहान किया है बार्तिय जंता पार्टिस का स्वागत करती है भाई यो बेनो साउसथ के सत्र के पहले आल पार्टि मिटिंग में सभी राजरितिक दलों के सभी वरिष्ट नेताओं के बीच मैंने उनके सामने आगरे से कहा था कि देश इमांदारी चाहता है देश इमांदारी के रास्ते पर आगे बढ़ना चाहता है राजरितिक दल राजनेता उनके प्रती जनता के दिल में अविश्वात भणा पड़ा है लोग कंत्र में हम राजनेताओं की राजरितिक दलों की जिम्मेवारी है कि हम जनता को इमांदारी का विश्वात दिलाएं और मैंने कहा था कि इस बार संसद में हम खुल करके चर्चा करें दोग शोब पर खुल करके चर्चा करें कि ये पॉलिटिकल पार्टिया राजनितिक दल उनको चंदा कैसे मिलना चाहिए ये चंदे का हिसाब किताब कैसे होना चाहिए देश की जनता के सामने ये चंदे के सबन में राजनितिक दलों पे जो उंगलिया उठी रही है क्या देश की जनता की च्छा कांच्छा के नुकॉल हम मिल करके कोई रास्ता खोच सकते कर नहीं खोच सकते यह बात मैंने और पार्टी मिटिंग में कही थी और मैंने आगरा किया था कि सदन मैं इसकी चर्चा होनी चाहिए मैंने दूसरी बात कही थी जो हमारे देश के आदर्णिय राष्पती जी ने भी उसका उलेट किया आदर्णिय प्रनव मखर जी ने कहा कि हमारे देश में लोग सभाव और विधान सभाव के चुनाव अलग अलग होते हैं उसके कारण देश पर बहुत बड़ा बोज पड़त है काले धन के कारोबार को अवसर मिल जाता है क्यों ने देश में लोग सभाव और विधान सभाव के चुनाव साथ साथ कराने का वातावर्ण क्यों ने बनाये जाए व्यवस्ता क्यों ने खड़ी की जाए आए दिन चुनाव के खारण गाउं गाउं में तनाव पड़ा हो जाता है सारी विकास की यात्रा रुख जाती है अगर पांच साल में एक बार चुना हो पांच साल सब सरकारे जो भी चुन करे आए वो काम करे, मैंने सभी पार्टियों को कहा था, उस पर भी चर्चा होनी चाहिए, लेकिन सदन चलने नहीं दिया गया, क्योंकि ये दोनों बाते ऐसी थी, कि जिस से ये चर्चा में भाग लेना नहीं चाहते थे, भाईयों बैनों, मैं इलक्षन कमिशन से फिर से आगरा करता हूँ, किस बात को आगे बढ़ाएं, देश के राज लिदिक दलों पर दबाव पैदा करें, सबसे मिल करके चर्चा करके करें, और हमारी सरकार जो फैसला होगा, जो जन्ता के हित में होगा, इमानदारी के पक्ष में होगा, उसको तुरंत लागू करने के लिए प्रतिबत है, यह मैं विस्वाद दिलाना चाहता हूँ, भाईयों भेना, ब्रस्टा चार और काले धन के खिलाब लड़ाई, हर प्रकार से हमें जीतनी है, ब्रस्टा चार और काले धन से देश को मुक्त कराना है, हमारे देश की बरवादी के मूल में यही बिमारी है, जिसने गरीब को गरीब रहने के लिए मजबूर किया है, और इसलिए भाईयों भेनों आवशक हैं कि हम इस लड़ाई में एक सिपाई बन करके देश के उजवल भविश्य के लिए काम करें, भाईयों भेनों आठ नमेंबर को हमने नोट बंदी का निरने किया, आप जानते हैं कैसे कैसे लोगों के पसी ने छुड़ गए, जिन्होंने गरीबों का लूटा है, वे आज परेशानिया जेल रहें, रास्ते खोज रहें, गरीबों के घर जाकर ये कतार लगा के खड़े हो गए थे, कि मेरे पैसे हैं कुछ तुम रख लो, बैंक में जमा कर दो ताकि मैं बच जाओं। भाई यो भनो, जब हजार की नोट थी, तो सौ की नोट को कोई पूछता नहीं था, अब हजार और पांसो की चली गई, तो सो वालों की ताकत बढ़ गई, ताकत बढ़ गई तो, वो भी जिन थे, जब बड़े बड़े लोगों की पूछ होती थी, छोटे लोगों को पूछता नहीं था, अब छोटी नोट भी पूछी जाती है, पूजी जाती है, छोटे लो आईयो बहनो, कॉंग्रेस पार्टी 35 साल पहले जो कानून बनाया था पॉलिटिकल पार्टियों की हिसाब किताब के सबस्द में हमारी सरकार ने उसमें फुल स्टॉप कॉमा को भी हाथ नहीं लगाया है और कल मैंने देखा, कॉंग्रेस के नेद्ब हमें बददाम करने के लिए उचल पड़े थे, मैं जरह कॉंग्रेस वालों को याद कराना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी के लोग सीना तान करके, मीडिया के सामने बोलते थे, बेश्चर्मी के साथ बोलते थे जब सिताराम केसरी कॉंग्रेस पार्टी के कोशाचक्ष हुआ करते थे पर्मेनन कोशाचक्ष थे और सिताराम केसरी कैसे कोशाचक्ष थे तो खुद कॉंग्रेस के लोग बोलते थे न खाता न वही जो केसरी कहे वो ही सही न खाता न वही केसरी कहे वो ही सही ये तो उनके हिसाब किताब के तरीके थे देश की जनता को कभी हिसाब न देना ब्रस्चाचार पन पे तो पनप देना खुद के फाइदे में जो हो वो करते रहना इसी का परणाम है कि देश तबाह हो गया है भाई भाई यो भाई भनो हम विकास की नई उचाईयो परदेश को ले जाना का आप पुदे बताईए आजाजी के सतर साल बाद उत्तर प्रदेश में इतनी सरकारे आके गई इतने सारे प्रधान मंत्री बने उत्तर प्रदेश से उसके बावजूद भी उत्तर प्रदेश में करीब करीब पंद्रा सो सोला सो गाव ऐसे है जहां पर 21 सदी में भी बिजली का खंभा नहीं पहुचा बिजली का तार नहीं पहुचा बिजली का लट्टू नहीं लगा क्यों भाई मेरे उत्तर प्रदेश के उन पंद्रा सो सोला सो गावों का क्या दोश है कि उनको अठारवी शताब्दी में जीने के लिए मजबूर किया गया क्या कारण है भाईयो बेहनों मैंने लाल के लिए पर से आवहन किया था पिछले वर्स और मैंने कहा था एक हजार दिन में हिंदुस्तान के जो अठारा हजार गाउं जिसमें उत्तर प्रदेश के पंद्रा सो सोला सो गाउं हैं एक हजार दिन में मैं बिजली पहुँचा दूँगा भाईयो बेहनों आज आज बड़े संतोस के साथ मेरे उत्तर प्रदेश के भाईयो बेहनों को मैं कहना चाहता हूं जो पंद्रा सो सोला सो गाउं थे उसमें अब सतर बहत्तर गाउं बाकी रहे हैं बाकी गाउं में बिजली पहुँच गई लोगों ने बिजली घरों में लेना शुरू कर दिया भाईयो बहनो जो 70-72 गाउं बाकी रहे हैं उसमें भी 50 गाउं ऐसे हैं जहां कोई लोग ही नहीं रहते जिर्फ कांगेज पर गाउं का नाम बचा है एक प्रकार से सिर्फ 20-22 गाउं बाकी है जिसका काम तेजी से चल रहा है अगर यहां की सरकार रुकावट न डाले तो वो काम भी बहुत तेजगती से पुरा कर देंगे यह मैं हिसाब आपको दे रहा हूं भाईयो बहनो एक समय था गैस का कनेक्शन लेना हो गैस सिलिंडर लेना हो तो कितने पापड बेलने पड़ते थे यह माताए बेहनों ने तो कभी सोचा भी नहीं था गरीब मा बेहनों ने कि कभी उनके घर में भी गैस का चूला होगा गैस का सिलिंडर होगा और फटाक से खाना पका करके रुखाना बच्चों को खिला करके रोजी रोटी कमाने के लिए जा पाएंगे कभी सोचा तक नहीं हमने बिड़ा उठाया है तीन साल के भीतर-भीतर हिंदुस्तान के गरीब परिवारों में गैस का कनेक्शन देना गैस का सिलिंडर पहुँचाना और लकडी के चूले से सहथ बरबाद हो रही मा बेहनों को बचाने का हमने बिड़ा उठाया है और आज अकेले उत्तर पुदेश में लाखों परिवारों में कोई प्रस्टाचार की शिकायत नहीं है कोई भाई बतीजेवाद की शिकायत नहीं है कोई जातीवाद की शिकायत नहीं है जिसका भी नाम गरीबी की रेखा के नीचे रेकॉर्ड पर लिखा है 35 लाज से जादा लोगों के घरों में गैस का कनेक्शन पहुंच गया गैस का चूला जलने लग गया बच्चों को अच्छा खाना मिलना चुड़ू हो गया भायो भनो अगर काम करना चाहे तो काम कैसे हो स सकता है इसका ये उदाहन आप दे सकते हैं भायो बहनों कि ये उत्तरप्रदेश को कोई साल ऐसा नहीं जाता है जबकि गन्ना किसान परेशान नहों होता हुआ है मिले समय पर चालू ना हो ना गन्ना किसानों को पैसा नहीं मिलना मिले देर से चालू करने के कारण गन्ने का वेट कम होता है मिलो वालों को मुनाफ़ होता है पहली बार भायो भनो समय पर मिले चालू हुई है और गन्ना किसानों के 2013-14-15 में जो बकाया राची 20-22,000 करोड थी उसको भुक्तान करने में हमारी सरकार ने सभलता पाई है भायो भनो ये कम होता है और इसलिए हम देश के किसान को भी तांकत देना चाहते हैं सोईल हेल कर यूरिया का निम कोटिंग आप जानते हैं यूरिया का क्या उप्योग होता था मैं ज़र दिल्ली वालों को कहना चाहता हूं दिल्ली वाले बड़े चाओ से जो दूड़ पिते थे उनको पता भी नहीं चलता था कि सही में गाई या भैंस का दूद कौन सा है और यूरिया से बना हुआ सिंथेटिक दूद कौन सा है पता तक नहीं चलता यूरिया का उप्योग खेत में किसानों को मिलने के बजाए देश के बर्बात करने पर तुले हुए मुठ्थी बरलोग उसमेंसे सिंथिक दूद बना करके दिल्ली के लोगों तक पहुचा देते थे अब हमने यूरिया का नीमकोटिंग कर दिया अब यूरिया का नीमकोटिंग करने के कार Ay उसका शिरब एकी उप्योग हो सकता है और वो जमीन में खेत में डालने के सिवाई कोई उप्योग नहीं हो सकता है बताइए मेरे भाईयो बहनो करोडो करोडो बच्चों की जिन्दगी हमने बचाई की नहीं बचाई बताइए मेरे भाईयो बहनो करोडो करोडो बच्चों की जिन्दगी बचाई की नहीं बचाई एक निनने नीम कोटिंग, यूरिया का नीम कोटिंग, सिंथेटिक दूद बनाने वालों के धंदों पर चोक पहुचा दी और देश के करोणों बच्चे, जिन को इस प्रकार का यूरिया से बना हुआ, दूद पिलाने के लिए मजबूर किया जाता था उन बच्चों की जिन की बचाने का काम, एक निर्णे से हमने कर लिया है भाई, इन नोट बंदी भी ऐसी है, एक निर्णे से अच्छो अच्छों का खेल खतम हो चुका है, कुछ लोगों को लगता था, कि बैंक में पैसे डाल दिये, तो सफेद हो जाएंगे, यह गलती कर गए, उनको पता नहीं था, यह सरकार इमानदारी की सरकार है, इमानदारी के लिए सरकार है, इमानदारों के कारण यह सरकार है, और इसलिए, जो सरकार इमानदारों के कारण हो, जो सरकार इमानदारी के लिए हो, जो सरकार इमानदारों के लिए हो, उस सरकार को कम बता किये, कम बता किये, फस गए, उनको लग रहा था। अब हमने टेकनोलोजी से ढून रहे हैं, कहां से रुपी आया, कब आया, वो आया था, वो कौन था, CCTV केमरा में देखा जा रहा है, और आपने देखा होगा दमा दम रुपी पकड़े जा रहे हैं, पहले कभी ये दरश्य देखा था, पहले कभी देखा था, ये लूटने वाल आपने वो पर हाथ लगाने की किसी की ताकत थी, भाईयो भने, आज हिंदुस्तान के हर कौने में, जिन्हों ने देख के गरीबों के साथ खिलवार किया है, उनका हिसाम मैं चुपता कर रहा हूं, भाईयो, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं, इनकी ताकत कितनी है, जो इतनी ताकत रखते हैं, बैंक के अफसरों को भी खरीच सकते हैं, भाईयो भनो, वो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे देश वासियों, यह लड़ाई, देश के इमानदारों की लड़ाई है, देश के गडिवों की लडाई है और ये सरकार, ये लडाई जीत करके रहने वाली है कोंकि देश, देश इमानदारी की लडाई जीतना चाहता है मेरे भाईयो बेहनो ये बात मैं बली बाती जानता हूँ इतना बड़ा देश, इतनी बड़ी जन संध्या इतना बड़ा कारोबार नोटों का और इतना बड़ा निर्णए लोगों को क्या कुछ सहना पड़ा है इसका मुझे पूरा अंदाज है मेरे देश वाचियों ने ये जो कुछ भी सहा है देश के उजबल भविश्य के लिए सहा है मेरे देश सहाचियों ने आट नमंबर से आच तक बाती बाती के कस्त जेले है लेकिन मेरे देश सहाचियों आपने जो कस्त जेला है वो अपने स्वार्थ के लिए नहीं जेला है देश के स्वार्थ के लिए जेला है देश की भणाई के लिए जेला है और इसलिए भायो भनो आपको कभी निराश होने का अउसर नहीं आएगा क्योंकि इसके साथ इमानदारी है पवित्रता है प्रामानिकता है भायो भैनो मैंने पहले दिन से कहा है कि पताथ दिन तक एक कठिनाई भाती भाती की कठिनाईया आती रहेगी कभी कम दिखती होगी कभी बढ़ती दिखती होगी पचास दिन तक होने वाला है यह मैंने पहले दिन कहा था और पचास दिन के बाद ये कठिनाईयां बढ़ना बंद कर रहे दिगी, बढ़ना ही पाएगी, कठिनाईयां कम होने की शुरुवात हो जाएगी, ये मैंने पहले दिन कहा था, आज दुबारा कह रहा हो, भाई यो भनो, जो लोग एटीम के उपर कतार लगा के खड़े रहते हैं, जो लोग बैंक में पैसे लेने जाते हैं, मैं जरा हमारे विरोजियों से कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ, एक तरब वो कहते हैं, कि लोगों का बैंक में खाता ही नहीं है, खाता ही नहीं है, दूसरी तरब कहते हैं, कि लोग बैंक में पैसे लेने गरीब आदमी ज कि यह एक चीट तो सच बताओ एक तरब कहते हो गरीब का खाता नहीं दूसरी तरब कहते हो गरीब पैसे लेने जाता है बिलता नहीं जनता को गुम्राह करने जूट क्यों भोलते हो यह लोग जम मैं कहता हूँ डिजिटल ऑनलाइन लेस्केश नीडवेट कैश भाईयो बहनों एक जमाना था बड़ा चांदी का रुपिया होता था तभी बाजार में चलता था बदलते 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 कागज की नोट तक रुपिया आ गया भाईयो बहनों अब तो वक्त वो आया है कि हाथ लगाए बिना भी मोबाईल फोन से रुपियों का कारोबार किया जा सकता है आपकी आपकी मोबाईल फोन ही आपकी बैंक बन जाती है चाई पी करके मोबाईल फोन से पैसे दिये जा सकते है चाई पीने वाले से मोबाईल से पैसा लिया जा सकता है नोटों के बिना किया जा सकता है जब मैं यह बताता हो तो ये लोग क्या कहते हैं कर इस देश में कहां लोगों के पाद मुबाईल फोन है इस देश में कहां ये है यही लोग यही लोग हर चुनाओं में ये बाशन देते थे कि राजिव गांधी प्रधान मंत्री थे देश में मोबाईल फोन लाए वह इस देश के गरीव को के हात में कगरीव पाद मोबाईल है कहा गरीब के पास मोबाइल है कहां इतना जूड़ बोलते हो आप लोग यही लोग डोल पिटते थे कि राजिव गांदी ने मोबाइल फोन दिया अब मैं कहता हूं मोबाइल फोन का बैंक मिलेगा तो कहते हैं मोबाइल फोन ही नहीं आप इनको पहचा लोएं कितना जूड़ बोलते हैं यह लोग गुम्रा कैसे करते हैं लोगों को भड़काने का काम कैसे करते हैं भाई यो बैनो यह सरन कारोबार है और बारत सरकार ने कि देश के गरीबों के लिए एक बहुत अच्छी योजना बनाई हैं मैं यह योजना आपको बताता हूं आप गरगर पहुंचाओगे गरगर पहुँचा होगे जोर से बताईए गरगर पहुँचा होगे हर दुकानदार को पहुँचा होगे गाउं गाउं पहुँचा होगे पक्ता पहुँचा होगे बारत सरकार ने ये ओनलाइन पेमेंट के लिए इवालेट के लिए डिजिटल करंसी के लिए मोबाइल बैंक के लिए एक बहुत बड़ी योजना बनाई है 25 डिसेंबर क्रिश्मस की गिप के रुप में इसकी शुरुवाद होने वाली है और योजना ये है कि 8 नमेंबर से अब तक 25 तारिक तक अगर आपने अपने डेविट कार से क्रेडिट कार से कोई खरीदी की होगी तो उसका एक विशिष्टन नमबर जन्रेट होता है इन सारे नमबरों का 25 तारिक को ड्रॉण निकलेगा इनाम का ड्रॉण निकलेगा और 15,000 कम नहीं 15,000 लोग जिनका नमबर लगेगा उनके खाते में सरकार की तरब से 1,000 रुपया जमा हो जाएगा ये कम हर दिन होने वाला है एक दिन नहीं हर दिन होने वाला है सो दिन तक चलने वाला है मतलब की हर दिन नए 15,000 लोग जिसको एक बार मिल जाएगा उसको दुबारा नहीं मिलेगा हर दिन 15,000 लोगों को एक-एक हजार रुपया उनके खाते में जाएगा सो दिन में 15,000 लोग परिवारों में एक-एक हजार रुपया पहुंच जाएगा दूसरा साथ दिन के बाद 30 दिसंबर को एक बड़ा ड्रो होगा जिसमें लाखों रुपया के इनाम दिये जाएगे और तीन महने के बाद 14 एप्रील दॉक्तर बाबा साथ आमबेड करकी जन्म जहनती पर एक बंपड ड्रो होगा और आठ रुमेंबर से लेकर के 14 एप्रील ताग जिसने भी इस प्रकार से कारोबार में खरीद विक्री की होगी उनको करोडो करोडो रुपयों का इनाम दिया जाएगा भाई ये तो हो गया ग्राहक के लिए लेकिन दुकानदार के लिए भी इनाम है जो दुकानदार ये मोबाईल फोन से माल बेचता है देविट कार्ड क्रेडिट कार्ड से माल बेचता है उसका भी अलग नमबर निकलेगा और उसका भी ड्रो होगा और हर सब्ता उसको हजारों रुपियों के इनाम दिये जाएंगे यह हर सब्ता होता रहेगा व्यापारियों को भी इनाम मिलेगा ग्राहक को भी इनाम मिलेगा लेकिन यह इनाम बड़े लोगों के लिए नहीं है यह इनाम छोटे लोगों के लिए है जो 50 रुपिये से ज़्यादा खरीच करता है और जो तन 3,000 रुपिये से कम खरीचता है उसी को इसका लाब मिलेगा 3,000 से ज़्यादा कमा खर्च करने वाले को इनाम की जरुरत नहीं होती है यह गरीब के लिए है गरीब के लिए उसी प्रकार से दुकानदार जिसका साल भर का कारोबार दो करोड रुपिय से कम है उस दुकानदार को ही ना मिलेगा बड़े बड़े अर्बो खर्बो रुपियों के दुकानदारों को इसका लाब नहीं मिलेगा छोटे छोटे लोग दोबी होगा मोची होगा दरजी होगा दूद बेचने वाला होगा चाय बेचने वाला होगा कपड़े बेचने वाला होगा किराने बेचने वाला होगा बिस्किट बेचने वाला होगा छोटे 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 लोग ऐसे छोटे छोटे दुकानदारों को यह इनाम मिलने वाला है और इसलिए मेरे भाई यो बहनो आप लोग यह कोशिस करें का आपके गाउं में भी इनाम आए आपके गाउं के लोग भी मोबाइल फोन से खर्च करनी की आद़त डाले व्यापारी भी मोबाइल फोन से लेंदेन करना शुरू करें आप देखिए प्रस्टा चार और काले बाजारी करने वालों के दिल समापत हो जाएंगे भाई यो बैनो फिर से कभी देश में काले धन की नौबत नहीं आएगी फिर से इस देश में प्रस्टा चार के खेल नहीं हो पाएं मैं आज इस कानपूर की धरती से देश सबास्यों को रदय से अभिनंदन करना चाहता हूं ये लड़ाई जीतन हम इसलिए रहे हैं क्योंकि देश के करोडों करोडों लोकों ने आशिरवाद दिये है इमानदारी की लड़ाई आगे इसलिए बढ़ रही है कि करोडों करोड आटी है दोगरीब देश सबास्योंने मद्धंभर की लोगों ने इमानदार लोगोंने amendments के लिए कष्ट जयला है गंपेर कितार में खड़े रहे लोगों ने आकर के उनको उक्साने की कोशिश की राजनेताओं ने भड़काने की कोशिश की बाती बाती की बाते चलाई गई लेकिन कश्मीर से कन्याकुमारी अटक से कटाट पूरा हिंदुस्तान इमानदरी के साथ खड़ा रहा इससे बड़ा किसी देश का सवभाग्य नहीं हो सकता भ भाई यो भणो मैं मिडिया के मित्रों से भी आगरह करता हूं मैं पत्रकारी ता जगत से भी आगरह करता हूं मैं इंटलर्चुल वर्ड से भी आगरा करता हूँ लिखने पढ़ने की ताकद वालों से भी आगरा करता हूँ आप दुनिया को बताओ आप दुनिया को बताओ ये سबासो करोर का देश कई लोग ऐसे हैं जिनको स्कूल कॉलेज जाने का सोभागे नहीं मिला है असिक्षा है गरीबी है उसके बावजुद भी सबासो करोड का देश इमानदारी की लड़ाई के लिए कस्त्र जेलने के लिए तैयार हुआ है ये दुनिया के लिए बहुत बड़ी खबर है बहुत बड़ा अजूबा है दुनिया में कहीं ये संभव नहीं हो सकता जो मेरे देश वाच्यों ने करके दिखाया है उनके जितने गीदगाए उतना कम है उनके जितने गुनगान करे उतना कम है दुनिया को बारत की ताकत का प बारत के अंपड़ व्यक्ति ने, बारत के इमानदार व्यक्ति ने, जो ताकत दिखाई है, उससे जराद दुनिया को परीचे करवाईए, यह मेरे देश की ताकत है, इसी ताकत से देश आगे बढ़ने वाला है। भाईयों भेड़ों, जब अच्छा करते हैं, तो तब करना पड़ता है, तब अच्छा करनी पड़ती है, और तब जेलना भी पड़ता है। मेरे देश सबासियों ने अद्बूत कमाल की है भाईयों, अद्बूत कमाल की, इतियास इतियास इस घटना को इसलिए याद रही करेगा कि कौन प्रदान मंत्री था और किस ने निनने किया था, इतियास इस घटना को इस रुप में देखेगा कि सबासो करोर का देश, इमा जान मंत्री का नहीं है इस लड़ाई का विजए किसी दल का नहीं है इस लड़ाई का विजए किसी सरकार का नहीं है यह लड़ाई का विजए इमांदार देश बात्यों का विजए है इमांदारी का विजए है इमांदारी पर देश को आगे ले जाने की लड़ाई का विजए और इसलिए बेरे पैरे भार्यों बहनो आपने जो आशिरवाद दिया है इसको मैं शत्त शत्र नमाने करना हूं मुझे पिर एक बार भाईयों भynnum मुझे बताईये हाथ उपर करके बताईये इमान लड़ाई लड़नी चाहिए कि नहीं लड़नी चाहिए बेईमानी खत्म होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए ब्रसाचार जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए काला धन मिटना चाहिए कि नहीं मिटना चाहिए काला धन के कुबेरों को सजा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए देश का सुद्धी करण होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए आप मुझे दोनों हाथ उपर करके आशिरवाद दीजिए आप मुझे असिरवाद दीजिए आपी की ताकत के बदोलत ये देश जितने वाला है ये देश इमांदारी के रास्ते पर चलने वाला है भायों बहनों आओ आओ हम मिल करके आगे बढ़े और जो सपना ले करके निकले है उस सपने को पूरा करके रहे बहुत बहुत धन्यवा बहुत बहुत धन्यवाद आपका मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ